हेलो डियर स्टूडेंट, जय हिंद, जय राजधानी। मैं doctor Ramesh Yadav, Rajdhani education group Pachkodiya Jobnet Jaipur से स्वागत करता हूं आप सभी का Animal Husbandry की दुनिया में, पशुपालन की दुनिया में। भाई लिंक वगैरह डाल दी माना सभी में, ग्रुप वगैरह उसमें डाल बेटा। Welcome to all of you. Let's start without wasting a moment. हम शुरू करते हैं Animal Husbandry. सभी को वेरी गुड इवनिंग, नमस्कार, सत श्री अकाल, शब्बा खैर, जय Rajdhani। Welcome to all of you. Let's start animal husbandry. भाई कल वाले में किसी का क्वेश्चन हो, किसी को ज्यादा समझ में आ गया हो या फिर कम आया हो, ऐसा कुछ हो तो बता सकता है भाई। आ गया पहले वाला सारा क्लियर है, नोट्स वगैरह परफेक्ट चल रहे हैं, दमादम दमादम निपटाते जा रहे हो। चलिए आज हम लोग पढ़ेंगे methods of breeding. Let's start methods of breeding. भाई Methods of Breeding मतलब कैसे कैसे प्रजनन करते हैं। भाई दो प्रकार से करते हैं ना, एक नेचुरल होता है, एक आर्टिफिशियल होता है। तो नेचुरल में ना नेचुरली होता है, मतलब एक मादा होती है, एक ना मेल या नर होता है, उन दोनों के बीच में कोपुलेशन होता है और आफ्टर कोपुलेशन मादा जो है ना एक संतान को जन्म देती है। That is natural breeding, that is natural breeding. तो नेचुरल ब्रीडिंग नेचुरल है, और नेचुरल में ना ये मानते हैं कि एक सांड नेचुरल मेथड से एक जो सांड होता है, भाई ऐसे कैसे हेडिंग आप लोगों ने डाल लिया होगा, राइट है। एक सांड 50 से 60 मादा पशुओं को गर्भित कर सकता है, ऐसा माना जाता है। मतलब ऐसा करीब करीब ऐसा ही होता है, माना क्या जाएगा, मादा पशुओं को ना गर्भित कर सकता है साल भर के अंदर। ठीक है भाई, इज इट क्लियर? चलिए बेटा आगे चलते हैं। लेकिन इसमें सबसे तगड़ा जो चीज होता है ना, सबसे तगड़ा जबरदस्त, वो चलता है बेटा आर्टिफिशियल वाला। तो let's start artificial insemination. Artificial भाई कहां चल रहा है मानस प्रताप सिंह जी, इसको देखना बेटा, हाँ मिल गया Artificial Insemination. तो लेट्स स्टार्ट Artificial Insemination, बहुत इंपॉर्टेंट वाला टॉपिक है Artificial Insemination. इसमें क्या करते हैं, इसमें ना नर पशु का Seman Collection करते हैं आर्टिफिशियल मेथड से। नर पशु का वीर्य या सीमन कलेक्ट कर लेते हैं।
संग्रहण कर लेते हैं भाई, कलेक्ट कर लेते हैं। तो ये collecting of the semen of male animal, right है। टीजर बुल का ना भाई, टीजर बुल का क्या करेगा सीमन का, टीजर बुल, टीजर बुल के तो ना स्पर्म ही नहीं होते हैं, ठीक है बेटा। तो ये कर लेते हैं और करने के बाद में उसकी जांच परख करते हैं, संग्रहण करते हैं मतलब कलेक्ट कर लेते हैं, फिर उसका टेस्ट करते हैं, जांच परख कर लेते हैं, उसको एग्जामिन कर लेते हैं, देन एग्जामिन इट, और फिर मादा जननांगों में सफलतापूर्वक प्रवेश करा देते हैं भाई। मादा के जननांगों में, गोनाड्स में आर्टिफिशियली डालते हैं भाई, सफलतापूर्वक प्रवेश, बस यही है AI. AI संपत कुमार को भी बहुत टाइम लगेगा भाई, संपत कुमार अभी लेट आएंगे, उससे पहले न जाने कितने कुमार आएंगे, तब जाके संपत भाई जी का नंबर आएगा। हम्म, इसलिए एक ही चीज याद मत करो भाई, संपत कुमार संपत कुमार बस, राइट बेटा। तो नर पशु से कृत्रिम विधियों से वीर्य को इकट्ठा करना, उसके बाद में मादा जननांगों में सफलतापूर्वक उसको उचित समय पर, समय भी आना चाहिए भाई, उचित समय पर उसको ना डालना, उचित समय पर डालना, उचित जगह डालना, बस ये करने के बाद दैट इज AI. कौन से यंत्र से करते हैं सब आएंगे। थोड़ा सा ना धैर्य रखो, एक स्टूडेंट का सबसे बड़ा जो है ना वो धैर्य होता है बेटा, जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए कभी भी, तो सब आएंगे। तो ये हो गया भैया इसका डेफिनेशन, by collection of the semen from male and examine the semen and push, uh, put it in, put into the, put it into the female gonads at proper time and proper place, that is AI. और ऐसा मानते हैं कि भैया एक नर पशु ना एक साल में एक हजार गायों को गर्भित कर सकता है। भैया यहां पर विरोधाभास हो सकता है, कुछ बुक्स में अलग दिया हुआ है, कुछ में तो सौ ही बुक दी हुई है कि आर्टिफिशियली AI करके, AI का समझ में आ गया भैया आपको, AI का पूरा नाम है आर्टिफिशियल, जो अभी आपने लिखा था इंसेमिनेशन, Artificial Insemination, ठीक है। उसमें हम लोग ना एक नर पशु से, एक जो है ना नर पशु से, मतलब एक, ए, सांड से एक हजार गायों को गर्भित कर सकते हैं।
अब यहां पर मैंने पहले आपको कह दिया है, कुछ बुक्स में आपको 100 गायें भी मिल सकती है, कुछ बुक्स में आपको 100 गाय भी मिल सकती है, तो उसमें ज्यादा वो सोचना मत, पर मुझे 100 थोड़ी सी कम लग रही है क्योंकि 40-50 तो नेचुरली हो रही है। अब सीमन को लेने के बाद उसका डाइल्यूशन करते हैं बेटा, उसके अंदर ना कई चीजें मिला के उसकी मात्रा बढ़ाते हैं, तो मुझे ज्यादा ये वाला करेक्ट लग रहा है। हालांकि अलग-अलग राइटर्स अलग-अलग लिखते हैं, मुझे लग रहा है किसी को जीरो ज्यादा लग गई, या तो, या तो जीरो ज्यादा लग गई या जीरो कम रह गई, राइट है। नहीं, प्राकृतिक में तो 50-60 एकदम करेक्ट है, उसमें तो कोई विवाद ही नहीं है। यहां पर जरूर कुछ बुक्स में अलग है, बाकी वो तो 50-60 एकदम परफेक्ट है, ठीक है। थोड़ा आगे चलते हैं। अब मैं आपको बता रहा हूं इसके इतिहास के बारे में, हिस्ट्री क्या है इसकी। तो AI की हिस्ट्री शुरू करने जा रहा हूं, दैट इज आप हेडिंग डालेंगे हिस्ट्री। तो सबसे पहला AI दुनिया में कहां किया गया? AI दुनिया में सबसे पहले कहां किया गया? That is my question, I am waiting for your answer. First AI, first artificial insemination in the world. चलिए बेटा, ये था, मैं आपको बता देता हूं, ये था थर्टीन ट्वेंटी सेकेंड, तेरह सौ बाईस का साल था, 1322 का साल था ये, 1322 था। और अरब के, अरेबियन कंट्री के, ना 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 अमेरिका नहीं है भाई, अरब देश के एक सेनाध्यक्ष ने, एक आर्मी का जो, अ, अध्यक्ष था, उस आदमी ने अपनी घोड़ी को सबसे पहले 1322 में AI करवाया था। That is the perfect and authentic knowledge. दुनिया में सबसे पहला AI 1322 में कर लिया गया था। अरब देश जो अरेबियन कंट्री है, वहां के एक सेनाध्यक्ष ने अपनी घोड़ी को, है ना, मतलब वो एक्चुअली उन्होंने क्या किया था, जो सीमन था ना, सीमन को, अ, रुई में इकट्ठा कर लिया था। ऐसा हुआ था इसमें कहानी में कि सीमन को ना उन्होंने एक रुई थी उसके अंदर इकट्ठा कर लिया था और उनकी जो घोड़ी थी उसके, अ, गोनाड्स पे उसको रख दिया था, गोनाड जो जननांग होते उस पर रख दिया था। और कुछ समय बाद में उनको पता लगा वो घोड़ी गर्भित हो गई थी। तो 1322 में इसको सबसे पहले, इंग्लिश में क्या बताऊंगा बेटा, a Arabian army president has done AI in its mare artificial in 1322। English में क्या बताऊंगा, आर्मी, आर्मी हो गई, आर्मी प्रेसिडेंट हो गए, घोड़ी उनकी मेयर हो गई, है ना, AI AI है। और गैबिन का मतलब भाई उसको प्रेग्नेंट करवाया था। तो first of all a Arabian president, army president done its mare artificial insemination या do artificial insemination in its mare. तो ये 1322 की बात है, हर बच्चे ने लिख लिया होगा। Now we are on the 1677, 1677 पे आ जाते हैं। और 1677 में ना एक वैज्ञानिक निकल के आते हैं, एंटोनी वॉन लिवेनहॉक।
सब जानते हैं एंटोनी वॉन लीवेनहॉक को, ऐसा कोई बच्चा नहीं है जो एंटोनी वॉन लीवेनहॉक को नहीं जानता है। 1677 में एक डच साइंटिस्ट थे, DUTCH, Dutch scientist Antony von Leeuwenhoek. Antony von Leeuwenhoek ने सबसे पहले सिंपल माइक्रोस्कोप बनाई थी बेटा, सिंपल माइक्रोस्कोप बनाई थी, सरल सूक्ष्मदर्शी बनाई थी। जो बच्चे ऑफलाइन के हैं उनको तो बायोलॉजी के पहले चैप्टर में कोशिका वाले पहले पार्ट में यही पढ़ाते हैं। तो सरल सूक्ष्मदर्शी बनाई थी और उन्होंने सबसे पहले सीमन को एग्जामिन किया था। तो इतना लंबा चौड़ा लिखने की जरूरत नहीं है, आप सिंपली लिखिए Antony van Leeuwenhoek in 1977 Dutch scientist, हाँ, prepared its own simple microscope and first time he observed the semen. इन्होंने वीर्य का सबसे पहले अवलोकन किया था और अवलोकन करके इन्होंने सबसे पहले स्पर्म को देखा था बेटा। Observe the semen and saw the sperm first time. शुक्राणु को देखने वाला वैज्ञानिक यही थे, मिस्टर एंटोनी वॉन लीवेनहॉक। इसलिए इन एंटोनी वॉन लीवेनहॉक को ना father of microbiology, father of protozoology कई नामों से जाना जाता है बेटा। Father of microbiology, father of protozoology, father of bacteriology भी कुछ लोग कहते हैं इनको। तो फादर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी भी है, सूक्ष्म विज्ञान के जनक भी है एंटोनी वॉन लीवेनहॉक। तो भैया मोटा मोटा लिख लियो, 1677 की बात है, एंटोनी वॉन लीवेनहॉक वैज्ञानिक है और उन्होंने अपनी खुद की माइक्रोस्कोप बनाई। सबसे पहला माइक्रोस्कोप इन्होंने बनाया था, सरल सूक्ष्मदर्शी इन्होंने बनाया था भाई। इसके बाद में सबसे पहले इन्होंने वीर्य को देखा और वीर्य को जब इन्होंने देखा ना बेटा, तो उसके अंदर उनको लगा कुछ अंदर है इस वीर्य के अंदर, इस सीमन के अंदर, बस वो स्पर्म थे। तो स्पर्म की खोज करने का जो क्रेडिट है वो सीधा जाता है Dutch scientist Antony von Leeuwenhoek को। 1780 की दुनिया में आपका स्वागत है, 1780 की दुनिया में आपका स्वागत है। और 1780 में इटली के एक वैज्ञानिक थे लेजारो स्पेलेंजानी, जानी लेजारो स्पेलेंजानी। 1780 में इटली के वैज्ञानिक लेजारो स्पेलेंजानी, जिनको आधुनिक कृत्रिम गर्भाधान का जनक भी कहते हैं। क्या बात कर रहे हो, ये तो बहुत मोस्ट क्वेश्चन है। जी हाँ, वेरी मोस्ट क्वेश्चन है। Mister Lazzaro Spallanzani is the father of modern AI. Modern AI, क्या बात कर रहे हो? हाँ, मॉडर्न एआई के यही बापू है। मॉडर्न एआई के बापू कौन? इटली के वैज्ञानिक लेजारो स्पेलेंजानी। जियानी जिनके घर शीशे के बने होते हैं वो दूसरों के घरों पे पत्थर नहीं फेंका करते। हमें सूर्य प्रताप सिंह नहीं, ब्रिगेडियर सूर्य प्रताप सिंह कहो। तो जानी भाई स्प्लेनजानी आगे। तो इटली के वैज्ञानिक लेजारो स्प्लेनजानी, जिनको फादर ऑफ मॉडर्न AI कहा जाता है, इन्होंने कुत्तियों का गर्भाधान किया। सबसे पहले कुत्तियों का गर्भाधान किया भाई, कुत्तियों का गर्भाधान किया। तो फर्स्ट AI इन बिच, कुत्ती बिच में AI करवाया सबसे पहले, राइट, लेजारो स्प्लेंजानी हो गया। जानी एक्चुअली क्या है, ये बोला तो ऐसे जाता है, जानी जिनके घर शीशे के बने होते हैं वो दूसरों के घरों पे पत्थर नहीं फेंका करते। हमें सूर्य प्रताप सिंह नहीं, ब्रिगेडियर सूर्य प्रताप सिंह कहो। एक्चुअली लोगों ने क्या इसको बिगाड़ दिया, पता कैसे बोलते हैं, अभी आनंद आएगा, हालांकि थोड़ा सा बच्चों को बुरा भी लगेगा। जानी जिनके घर शीशे के बने होते हैं वो बत्ती बंद करके कपड़े बदला करते हैं। ए मरवा दिया भाई। नेक्स्ट, 1914 की दुनिया में, उससे पहले ये हो गया 1718, नाइनटीन, ओ, 1780 हो गया भाई। 1914 की दुनिया में आपका फिर से वेलकम है। 1914 की दुनिया में आपका फिर से वेलकम है। यहां पर एक वैज्ञानिक निकल के आ रहे हैं, जी एमेंसिया। जी एमेंसिया, मैंने चेंज किया है, नहीं नहीं मैंने चेंज नहीं किया, बच्चे कह रहे हैं सर आपका ही चेंज किया हुआ है। जी एमेंसिया, ये प्रोफेसर थे रोम यूनिवर्सिटी के, और इन्होंने सबसे पहले कुत्तों का वीर्य संग्रह करके, मतलब कुत्तों का वीर्य इकट्ठा करने के लिए फर्स्ट आर्टिफिशियल वेजाइना बनाने वाले एमेंसिया, एमेंसिया फर्स्ट वेजाइना। अब की बार पहली, अ, कृत्रिम योनि बनाने वाले वैज्ञानिक आपके बीच में मिस्टर जी एमेंसिया, जी एमेंसिया। तो जी एमेंसिया सत्रह सौ सैंतीस, ना ना ना, 1914, जी एमेंसिया जो प्रोफेसर थे रो, भाई फिर क्वेश्चन आ गया, क्या बात कर रहे हो? हाँ वेरी मोस्ट क्वेश्चन कि पहली आर्टिफिशियल वेजाइना यानी कृत्रिम योनि किसने बनाई? तो आंसर निकल के आया जी एमेंसिया, जी एमेंसिया, जी एमेंसिया, जी एमेंसिया। क्या बात कर रहे हो, क्वेश्चनों पे क्वेश्चन निकल के आ रहे हैं। हाँ जी, तभी तो पूरा नॉलेज आएगा भाई आपको। तो जी एमेंसिया प्रोफेसर ऑफ रोम यूनिवर्सिटी, कुत्तों का वीर्य इकट्ठा करने के लिए for the semen collection of the dog he first prepared artificial vagina.
सीधा ले चलता हूं 1937 की दुनिया में, 1937 की दुनिया में आपका स्वागत है। यहां पर डेनमार्क के कुछ डॉग वेटरियन, मतलब कुत्तों के, मतलब पशु चिकित्सक थे, इन्होंने क्या किया, सॉरी सॉरी ये डॉग वाले नहीं थे, वेटनरी थे। तो ये है 1937 की दुनिया और यहां पर निकल के आ रहे हैं डेनमार्क के कुछ साइंटिस्ट, डेनमार्क, और इन्होंने सबसे पहले कृत्रिम गर्भाधान कराने की जो आज के टाइम में बेस्ट विधि चल रही है, आपको पता है कौन सी विधि सबसे बढ़िया होती है? किसी को आता है सबसे बढ़िया विधि कौन सी है आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन कराने की? आता है किसी को? मुझे पता नहीं आता होगा। आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन आता होगा, मुझे पता आता होगा, मजाक कर रहा हूं। आर्टिफिशियल AI करने की सबसे बढ़िया विधि होती है रेक्टो वेजाइनल विधि, और यह निकाली थी डेनमार्क के कुछ वेटनरी डॉक्टर्स ने, वेटनरियंस ने 1937। रेक्टोवेजाइनल विधि कृत्रिम गर्भाधान करने की सबसे तगड़ी विधि होती है। 1937 में डेनमार्क के वैज्ञानिकों ने इसको डेवलप किया था। और यह विधि क्या है भाई? इसका नाम होता है rectovaginal method. Very very important question है बेटा, पर्सनल कमेंट नाम लिख के नहीं करना है। राजधानी रूल पता नहीं है शायद आपको, राजधानी रूल पता नहीं है बेटा, गलत बात है। ये देख बच्चे, ये बच्चों की प्रतिक्रिया देख क्या हो रही है। अब देख ले, मैं कुछ नहीं कर रहा भाई, ये खुद ही देख ले। रेक्टोवेजाइनल जानते हो रेक्टोवेजाइनल नाम क्यों पड़ा इसका? वो सिंसियर बच्चा है, गलती से हो गया। उस बच्चे को ना मैं व्यक्तिगत जानता हूं बेटा, अच्छा बच्चा है, गलती से हो गया, उसको पता नहीं था आज ही आया हो, कोई बात नहीं, उसको माफ कर दो। रेक्टोवेजाइनल विधि, रेक्टोवेजाइनल विधि पता है क्यों नाम पड़ा इसका? वेरी मोस्ट क्वेश्चन बेटा। आपने कभी किसी को AI करते हुए देखा है? आपने कभी किसी को AI करते हुए देखा है? मुझे पता है नहीं देखा होगा। AI करने वाला पता क्या करता है? उसका ना अपने हाथ को ये कॉलर वॉलर करके अलग, उसके हाथ के ऊपर ना साबुन सा लगा के वो उसकी है ना एनस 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 रेक्टम गुदा, जिधर से गोबर बाहर निकलता है, उसमें ना अपना हाथ डालता है बेटा अंदर ऐसे, और फिर सर्विक्स को पकड़ता हो, सर्विक्स को पकड़ता है, किसी को ध्यान हो तो हाथ डालता है, यस, उसके जो गोबर निकलने वाला मार्ग उसमें हाथ डालता है बेटा, तभी तो आपको याद रहेगा, नहीं तो फिर याद ही नहीं रहेगा। उसके बाद उसका जो सीमन की ट्यूब आती है ना, सीमन की ट्यूब जिसको स्ट्रा बोलते हैं, स्ट्रा स्ट्रा, उस स्ट्रा को वेजाइना में से, योनि में से डालता है वो, और डालने के बाद में वो जो गुदा में हाथ गया ना, गोबर वाला जो मार्ग है उसमें जो हाथ गया हुआ है, उससे उसको सर्विक्स को पकड़ता हो, पकड़ने के बाद वेजाइना में वो उसकी स्ट्रा को डालता है। अब आप बताओ वेजाइना भी काम आ रही है, क्योंकि वेजाइना में से सीमन डाला जा रहा है, वीर्य डाला जा रहा है, और रेक्टम भी काम में आ रही है। रेक्टम बोले तो मलाशय, भाई मलद्वार भी काम में आ रहा है, इसलिए इस मेथड का नाम क्या होता है? रेक्टोवेजाइनल मेथड। अब मुझे पता है जिंदगी में नहीं भूलेंगे आप, अब आप लाइफ टाइम नहीं भूलेंगे, अब आपको पक्का याद हो गया। तो rectovaginal method is the best method for AI, best method for AI. ये इसका दूसरा नाम होता है cervical fixation method, cervical fixation method. Cervical word क्यों आया? क्योंकि वो सर्विक्स को पकड़ता है। कल मैंने आपको ग्रीवा पढ़ाई थी एक, गर्भाशय ग्रीवा सर्विक्स, उसको पकड़ता हो। तो भैया ये दो टर्म है इसके अंदर, ये रेक्टम आ गया, रेक्टम का मतलब क्या हो गया बेटा? मलाशय, जिधर से गोबर निकलता है। और वेजाइनल क्या हो गया? वेजाइना योनि, तो वहां पर योनि भी काम में आ रही है, वेजाइना ये रेक्टम भी काम में आ रहा है, इसलिए इस मेथड का नाम हो गया रेक्टोवेजाइनल मेथड। और ये सबसे बेस्ट मेथड है, मतलब ये मान लेना कि ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यू कांट बिलीव दिस, इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है Animal Husbandry का, सबसे मोस्ट क्वेश्चनों में से आता है बेटा, ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में से आता है, लाइफ टाइम के लिए याद कर दिया। और ये डेवलप किसने किया था? ये भैया 1937 में डेनमार्क के कुछ साइंटिस्ट थे, उन्होंने इसको डेवलप किया था, राइट बेटा। ये हमारे तो प्रैक्टिकल किए बेटा खुद के सारे। 1940 में चलते हैं हम। 1940 में ना दो वैज्ञानिक फिर से निकल के आते हैं, एक का नाम होता है फिलिप्स, एक का नाम होता है लार्डी। फिलिप्स और लार्डी, इन्होंने सांड के स्पर्मेटोजोआ का परिरक्षण, मतलब परिरक्षण करने के लिए, उसको ना खराब होने से बचाने के लिए सबसे पहले अंडपीत फास्फेट मिलाया था। तो हम लोग आ गए 1940 की दुनिया में। 1940 में दो वैज्ञानिक आपके निकल के आ गए, one is your Phillips, another is your Lardy. और फिलिप्स और लार्डी ने सांड के स्पर्मेटोजोआ, स्पर्मेटोजोआ का मतलब हो गया स्पर्म, स्पर्म शुक्राणु, तो सांड के शुक्राणुओं को परिरक्षण करने के लिए, उनका प्रिजर्वेशन करने के लिए एग योक फास्फेट सबसे पहले यूज किया था बेटा। इसको बोलते हैं E Y P, E Y P, egg yolk phosphate. आगे हम लोग इसको डिटेल पढ़ेंगे। तो मिस्टर फिलिप्स एंड लार्डी 1940 का टाइम था। सबसे पहला डाइल्यूटर, ये तन्नुकारक क्या होता है भाई? ये होता है डाइल्यूटर, इंग्लिश में इसको बोलते हैं डाइल्यूट करने के लिए, पतला करने के लिए, मात्रा बढ़ाने के लिए। तो डाइल्यूटर फर्स्ट टाइम जो डाइल्यूटर यूज किया गया था वो यूज किया गया था फिलिप्स और लार्डी के द्वारा, और 1940 में किया गया था। और पहला डाइल्यूटर कौन सा था? ईवाईपी था। नाम सुना EYP, egg yolk phosphate, EYP, EYC, हम लोग डिटेल पढ़ेंगे बेटा आगे। डन, उतर गया भाई, आगे आ जाऊं। हाँ, ईवाईपी कहते हैं इसको, एग योक फास्फेट।
Is it clear? चलिए फिर चलते हैं भाई। डाला नहीं क्या वो उसमें डाल दिया, क्या डाल दिया इतनी लेट, बच्चे लिख रहे हैं कोई नोटिफिकेशन नहीं आया, डाला नहीं ग्रुपों में, हो गया। नीचे वाला नहीं दिख रहा, नीचे वाले में लिखा हुआ है, मैं बोल देता हूं, फिलिप्स और लार्डी ने सांड के स्पर्मेटोजोआ का परिरक्षण करने हेतु, परिरक्षण करने हेतु अंडपीत फास्फेट, बोल दिया ना मैंने, परिरक्षण करने हेतु, दिख रहा है, परिरक्षण करने हेतु अंडपीत फास्फेट हेतु तन्नुकारक विकसित किया, तन्नुकारक विकसित किया। ये भैया सवारियां जैसे ही बंद होती है ना चलनी गाड़ियां, तो आ जाते लोग ना। हो गया, राइट। यहां पर लिखा हो विकसित किया, बाकी तो दिख रहा है ना, है ना। चलिए उसके बाद में नेक्स्ट 1940 के बाद में आता है 1941, और यहां पर फिर से दो वैज्ञानिक निकल के आ रहे हैं, सेलिसबरी और उसके साथ वाले, मतलब सेलिसबरी एटाल। इन्होंने अंडपीत साइट्रेट का विकास किया, ईवाईसी का, ईवाईसी एग योक साइट्रेट। भाई ईवाईपी तो आ गया एग योक फास्फेट, अब आ गया एग योक साइट्रेट ईवाईसी। तो ये लेने, डेवलप करने वाले कौन? सेलिसबरी एटाल। तन्नुकारक क्या हो गया? डाइल्यूटर हो गया। तो सेलिसबरी और उसके साथियों ने सबसे पहले ईवाईसी को डेवलप किया, एग योक फास्फेट। आइए दुनिया का लास्ट, मतलब वर्ल्ड के लास्ट वाली हिस्ट्री में आ जाते हैं, और लास्ट वाली हिस्ट्री में आपके बीच आ रहे हैं पोल्ज, पोल्ज, स्मिथ, स्मिथ और पार्क्स। इन्होंने ग्लिसरॉल हिमीकृत वीर्य तकनीकी का विकास किया। ग्लिसरॉल हिमीकृत वीर्य मतलब ग्लिसरॉल, इंग्लिश में बोलेंगे ग्लिसरॉल फ्रोजन सीमन, नीचे लिख देना भाई सीमन, और टेक्नोलॉजी। तो Folz, Smith and Parkes they developed glycerol frozen technique.
पॉल स्मिथ एंड पार्क्स ने ग्लिसरॉल हिमीकृत वीर्य, भाई फ्रोजन का मतलब समझते होंगे बहुत कम टेम्परेचर पे वीर्य को रखने का जो मेथड आता है, ये इन्होंने डेवलप किया था। अब आते हैं हिंदुस्तान में क्या क्या किया गया, हिस्ट्री और भी ज्यादा इसकी, लेकिन मैंने वही लिए जो एग्जाम में क्वेश्चन आ सकते हैं। बाकी तो बहुत सारे लोग और भी जुड़े हुए इससे, जिन्होंने छोटा मोटा काम किया, इधर से उठा के उधर रख दिया, उनका भी नाम आता है हिस्ट्री के अंदर, लेकिन वो वाले साइंटिस्ट ही यहां पर लिए गए हैं जिनका काम वास्तव में ही जबरदस्त था। अब चलते हैं सीधा हिंदुस्तान, मारो हिंदुस्तान मारो हिंदुस्तान, हिस्ट्री ऑफ AI. अब आपके संपत कुमार जी आएंगे। आज तक इतना सब कुछ नहीं मिला, कहीं कहीं नहीं मिलेगा, हजार किताब ढूंढोगे तब भी नहीं मिलेगा, एक हजार किताब मिलेंगे ही नहीं, ढूंढ लेना आप, ढूंढ के देख लेना। भारत में AI का इतिहास, it is only in Rajdhani super agriculture, जल्दी लॉन्च हो रही है। भारत में AI का इतिहास में 1939, आज भी याद है मुझे वो 1939, एक्चुअली 1939 में पिताजी का भी जन्म नहीं हुआ था, मजाक कर रहा हूं। तो 1939 भारत में सबसे पहले संपत कुमारन, एक तो इनका नाम ना संपत कुमारन है, कुमार नहीं है भाई, कुमारन है, साउथ इंडिया के है, संपत कुमार नहीं है, संपत कुमारन, संपत कुमारन एग्जैक्ट नाम है इनका, संपत कुमारन। तो संपत कुमारन ने पैलेस डेयरी फार्म, उनके डेयरी फार्म का भी नाम है, बड़ा काम। देखो संपत कुमार जी को ना पूरा राजस्थान पूरा हिंदुस्तान सल्यूट करता है। तो संपत कुमारन, उन्होंने पैलेस डेयरी फार्म मैसूर के अंदर कृत्रिम गर्भाधान कराया था और होलिस्टियन फ्रीजियन के, होलिस्टियन फ्रीजियन का वीर्य लेके हल्लीकर गाय को, पूरी डिटेल है। भारत में सबसे पहले संपत कुमारन ने डे, पैलेस डेयरी फार्म मैसूर में कृत्रिम गर्भाधान कराया और उन्होंने होलिस्टीन फ्रीजियन के वीर्य को हल्लीकर नस्ल की गायों में डाल के 33 गायों को एक साथ गर्भित कराया था। 33 काउज एट ए टाइम, मतलब एक ही बार में। तो 1939 AI की दुनिया में हिंदुस्तान का डंका बजाने वाला साल था, डंका बजाने वाला ईयर था, क्योंकि हमारे यहां के संपत कुमारन जी ने 1939 में ही भैया पैलेस डेयरी फार्म मैसूर में AI करवाया गया और AI करवाया इन्होंने, होलिस्टीन का सीमन लिया, होलिस्टीन का सीमन लिया और हल्लीकर नाम की गायों को इन्होंने प्रेग्नेंट करवाया और 33 गायों को एक साथ गर्भित करके पूरी दुनिया में हिंदुस्तान का डंका बजाया, पूरी दुनिया में।
पूरी दुनिया में हिंदुस्तान का डंका बजाया संपत कुमारन। भाई आपका पता नहीं क्या हो रहा है, मेरा तो रोम रोम खड़ा हो रहा है। ऐसी बातें ना हिंदुस्तान के लोग कम ही करते हैं, ऐसी बातें हिंदुस्तान के लोग ना कम करते हैं, ज्यादातर झाड़ा लगाने में बिजी रहते हैं जी। ज्यादातर झाड़ा हिंदुस्तान के लोग ज्यादातर झाड़ा लगाने में बिजी रहते हैं जी। ठीक है बेटा, हो गया भाई, झाड़ा लगाते हैं। हाँ ये इंडिया के हैं भाई, इंडिया के हैं, इंडिया में भी भैया है ना, उधर के बेंगलुरु के आसपास के ही हैं, मैसूर के आसपास के हैं, मैसूर कर्नाटक के हैं। बाकी तो बिजी होते हैं हमारे लोग तो इधर ग्यारह लोगों को मैसेज भेजने में, ग्यारह लोगों को मैसेज भेजने में लगे रहते हैं, बाकी तो ज्यादातर तो सभी का उत्तर क्या भाई, हो गया सभी का। चलिए बेटा नेक्स्ट पे चलते हैं। अब मैं ले चलता हूं इंडिया के 1943 इलाहाबाद कृषि विश्वविद्यालय में, है ना, 19 अच्छा एक, हाँ, एक क्वेश्चन बीच में और आता है। एनडीआरआई ने, ये अलग है, खैर इसमें नहीं है वो, एनडीआरआई ने ना एक भैंस का बच्चा भी पैदा किया था, किसी को उस भैंस के बच्चे का नाम याद हो? NDRI in vitro, in vitro baby, मतलब एनडीआरआई ने इन विट्रो एक ना बफेलो काफ पैदा किया था, बफेलो काफ। हालांकि वो अलग चीज है, उसका AI से लेना देना नहीं है, वो अलग है। उसका क्या नाम था? कुछ बच्चे कह रहे हैं वो गरिमा थी। ऐसे किसी को कॉपी मत करो बेटा, कॉपी पेस्ट ना करे, आता है तो जवाब दे, अदरवाइज कोई बात नहीं। हाँ बाहर की तरफ, मतलब किसी भी बर्तन में, पात्र में, परखनली में निश्चयन करवाया, उसके बाद उसको भैंस में डाला और पहला बच्चा, दुनिया का पहला, आ, आता है किसी को, एक बच्चे ने लिखा है, उसका नाम था प्रथम। क्या बात कर रहे हो, किसी का नाम प्रथम भी हो सकता है क्या? एक्सक्यूज मी सर, आपने शायद गलत पढ़ लिया, आप ना, हाँ आप ना, ए, मुझे लग रहा है ऐसे पढ़ा होगा आपने, वो प्रथम बच्चा था। अरे ना बाबा ना, उसका नाम ही प्रथम था, बच्चे का नाम प्रथम था। हाँ क्या बात कर रहे हो, बच्चे का नाम प्रथम, यस, वो प्रथम, प्रथम नाम का भैंसा था पाड्यो, उसका नाम ही प्रथम था। प्रथम नाम, हाँ प्रथम नाम, मतलब किसी का नाम प्रथम भी हो सकता है। हाँ it is the first in vitro baby of buffalo. प्रथम, अरे प्रथम, प्रथम नाम, हाँ प्रथम नाम भाई, क्या बात कर रहे हो सर। हम्म पाड्यो, चलिए वो अलग है, लेकिन it is the another matter. मुझे लग रहा है एक क्वेश्चन मजेदार याद हो गया आपको, फोकट में याद हो गया, मजाक मजाक में याद हो गया, राइट है। प्रथम नाम था बेटा उसका, कुछ बच्चों ने दिया जवाब प्रथम, लिख लिया होगा सभी ने, इन विट्रो बफेलो काफ, ठीक है। चलो बेटा आगे बढ़ते हैं, प्रथम नाम ही था उसका। चलिए 1943 is waiting for you. 1943 का वो साल था जब इलाहाबाद कृषि संस्थान ने, ये आज का जो स्वार्ट्स है ना बेटा, स्वार्ट्स, जिसको आज लोग कहते हैं S H U A T S, SHUATS, ठीक है, स्वार्ट्स से इसका नाम आता है किसी को स्वार्ट्स का पूरा नहीं आता होगा, आता होगा कुछ बच्चों को। इसका नाम है Sam Higginbottom University of Agriculture Technology and Science, SHUATS, ठीक है बेटा। इस स्वार्ट्स का पहले नाम था, उसका पहले जो नाम था ना वो कृषि ये संस्थान ही था। तो इन लोगों ने ना सबसे पहले, पहले इसका नाम इलाहाबाद कृषि संस्थान था किसी जमाने में, आजकल ये स्वार्ट्स हो गया, पहले सियार्स हुआ फिर स्वार्ट्स हो गया ये। तो उस जमाने में इसका नाम था इलाहाबाद कृषि संस्थान। तो इसका ना इन्होंने भी भैंस का पहला बच्चा AI से पैदा किया था और ये साल थी 1943, 1943, 1943। उतर गया होगा सभी का। तो 1943 में इलाहाबाद कृषि संस्थान में AI करके कृत्रिम गर्भाधान से पहला भैंस का बच्चा या काफ उत्पन्न किया गया था। हो गया। सीधा ले चलते हैं 1951-56, ये हो गया 1950, ये मुझे लग रहा है थोड़ा नीचे रह गया ना। 1951-56 में पहली पंचवर्षीय योजना आई थी भाई, पहली पंचवर्षीय योजना आई थी और इस पंचवर्षीय योजना में कृत्रिम गर्भाधान को जोड़ दिया गया था कि बोर्ड लिख दूं मैं ऊपर है, लिख देता हूं, लिख देता हूं बेटा, दिखेगा नहीं आपको। तो 1951 50 से लेके 56 तक जो पहली पंचवर्षीय योजना थी, पंचवर्षीय योजना, इस पहली पंचवर्षीय योजना में ना कृत्रिम गर्भाधान को जोड़ दिया गया था की विलेज स्कीम से, AI को कनेक्ट कर दिया गया की विलेज, एक योजना चलती है की विलेज योजना, जिसकी बात हमने पहले भी कर ली बेटा, स्कीम से इसको जोड़ दिया गया था। की विलेज की हम ना पहले बात कर चुके बेटा, मुझे पता है कईयों के ना ऐसे कंसेप्ट क्लियर हो रहे हैं, उनको लग नहीं रहा था कि ऐसा भी कुछ होने वाला है। ठीक है भाई, चलो बेटा नेक्स्ट पे चलते हैं। अब आगे है AI का प्रोसेस कैसे करते हैं, AI, AI कैसे करते हैं। तो सबसे पहला काम किया जाता है कलेक्शन ऑफ द सीमन। तो नई हेडिंग डाल दे, एक दो लाइन छोड़ के, और हेडिंग डाल दे प्रोसेस ऑफ AI, कृत्रिम गर्भाधान की प्रक्रिया, और उसमें पहला फिर हेडिंग डाल दे की विलेज के बारे में ऑलरेडी हम बात कर चुके बेटा, पहले बात हो चुकी है, उसके अंदर कई सारी स्कीम्स थी और फिर कभी बात कर लेंगे। ठीक है, सबसे पहला है कलेक्शन ऑफ द सीमन। तो देखो बेटा, कलेक्शन ऑफ द सीमन करने की ना कई विधियां आती है, लेकिन सबसे बेस्ट विधि है, कई विधि आती है, मतलब लोग ना करंट लगा लगा के भी निकाल लेते हैं सीमन को, मतलब इलेक्ट्रिक मेथड, न जाने कितनी मेथड आती है, लेकिन सबसे बेस्ट मेथड, मतलब इसके निकालने की अनेक विधियां हैं, अनेक विधियां, बट सबसे बढ़िया जो मेथड मानी जाती है ना बेटा, सबसे प्यारी मेथड मानी जाती है वो <laughs> भाई धन्यवाद। एक ना यहाँ पे लिख रहे हैं, मैं नाम तो नहीं बोलूंगा क्योंकि क्लास चल रही है, कि सर मैं एलएसए कर रहा हूं फिर भी आज तक मेरे समझ में नहीं आया था। भाई एलएसए में तो बहुत डीप आता है ये, हम तो ऊपर ऊपर से पढ़ा रहे हैं, लेकिन वो कह रहे हैं जी आज ही समझ में आया मेरे तो ये सारा खेल ही। भाई धन्यवाद, आपने ऐसी लाइन लिख के ना हमारी शान बढ़ाई है, हमारे को ना बहुत प्यार दिया है, बहुत सम्मान दिया है, धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है, तो अनेक विधियां हैं, अनेक विधियां हैं, लेकिन सबसे बेस्ट जो मेथड मानी जाती है वो मानी जाती है आर्टिफिशियल वेजाइना मेथड। तो several methods but AI method is best. आर्टिफि-, सॉरी AI क्या, आर्टिफिशियल वेजाइना वाली, वेजाइना, वेजाइना बोलेंगे, artificial vagina method is best.
तो बहुत सारे मेथड से करते हैं, but AI is the best method. वो Artificial Vagina मतलब कृत्रिम योनि, इसको हिंदी में बोलेंगे कृत्रिम योनि। तो कृत्रिम योनि से ना सीमन का कलेक्शन करना सबसे बेस्ट माना जाता है बेटा। कृत्रिम योनि विधि ज्यादा अच्छी है, विधि सर्वोत्तम, बेस्ट है। ठीक है बेटा। अब Artificial Vagina के बारे में बात कर लेते हैं, कैसी है, है ना, किस तरह की है, ये सारी बनावट बनावट ले लेते हैं। ठीक है, तो ये सारी बातें ना आपकी स्क्रीन पे लिखी हुई है भाई, बहुत सारी विधि है, बट Artificial Vagina जो मेथड है वो सबसे बेस्ट मानी जाती है। अब हम लोग ना इसकी Artificial Vagina की बनावट के बारे में बात करेंगे, कैसी दिखती है ये। तो सबसे पहले तो बेटा इसका जो बाहर ही बाहर है ना, बाहर बाहर एक रबड़ का बैंड आता है जिसको बोलते हैं बाय रबर का सिलेंडर। उसकी लंबाई मैं बता देता हूं, उसकी लंबाई होती है 40 सेंटीमीटर। तो बाहर मैं भी डायग्राम दिखाने वाला हूं आपको, पहले आप नोट करते जाए। External rubber cylinder is 40 centimetre long. ठीक है बेटा, ये यहां पर ऐसे नहीं डालने, 7 अगस्त वाली ये jet की डेट फर्जी है, ऐसे नहीं करना बेटा, ओनली पॉजिटिव बात करनी है भाई। आप अच्छे स्टूडेंट हैं, आपकी अच्छी कमेंट आती है, ऐसे मत डालो, यहां कोई फर्क नहीं पड़ता कौन क्या कह रहा है, यहां पर ऐसी कमेंट अलाउ नहीं है बेटा, यहां केवल पॉजिटिव कमेंट अलाउ है। ये फर्जी शब्द है ना, फर्जी शब्द ये भी नहीं लिखना है, ये बहुत नेगेटिव वर्ड है। मोटी रबर का बाह्य सिलेंडर की लंबाई कितनी आई, 40 सेंटीमीटर, और व्यास आ गया 7 सेंटीमीटर। मैं आपको दिखाने वाला हूं थोड़ी देर में AI का पूरा डायग्राम सहित, लेकिन फिलहाल मैंने इसको बता दिया 40 सेंटीमीटर लंबा। आपका जो भैया ये जो स्केल आता है ना, स्केल बड़े वाला स्केल आता है, बड़े वाला स्केल जो बड़ा दो स्केल आते हैं ना, छोटे और बड़े, तो दो जो बड़े वाला स्केल आता है ना बेटा वो 30 सेंटीमीटर का होता है। ये वाला देना थोड़ा, ये वाला स्केल 30 सेंटीमीटर का होता है, मिल ही गया। तो इससे थोड़ी सी बड़ी आती है, इतनी बड़ी और आएगी, इतनी बड़ी आती है। ठीक है बेटा, इतनी बड़ी आती है और 7 सेंटीमीटर इतनी मोटी आती है AI। ठीक है, इतनी आती है। अंदर की जो अंदर लगेगी एक खोखली वाली परत, वो थोड़ी बड़ी होती है, रबड़ से बड़ी आती है, और वो होती है आपकी अंदर वाली ना 60 सेंटीमीटर। तो hollow tube inside the vagina is 60 centimetre long.
भाई ये ऐसे नहीं चलेगा, ये आपका कमेंट बंद हो जाएगा दोस्त। ये ऐसे सौ सौ और ऐसे नहीं लिखना यहाँ, मुझे लग रहा है नए आप यहाँ के सिस्टम समझ नहीं पाए। एक मिनट में चले जाओगे बेटा, दोबारा कभी कमेंट नहीं आएगा। आदमी को ना बहुत ज्यादा वो होना चाहिए, कंट्रोल करने वाला, जिंदगी में सफल होना है तो। एग्जाम लगने से कोई पास नहीं हुआ आज तक, एग्जाम लगने से भाई एग्जाम कब लगेगी उससे पास नहीं हुआ आज तक कोई। एग्जाम पास तब होगे जब आप यहां पे फोकस करोगे। ये सौ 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 लिखने से नहीं होंगे पास कभी भी। गलती कर रहे हो बेटा, अपने अपने आप को ना गलत डायरेक्शन में ले जा रहे हो आप। रबर की आंतरिक खोखली जो परत होती है उसकी लंबाई होती है साठ सेंटीमीटर। Is it clear? एक आगे लगता है रबर का कोन, एक आगे भी मैं जस्ट आपको आने वाला डायग्राम, रबर का कोन आता है बेटा, उसको बोलते हैं रबर कोन, या हिंदी में कहते हैं वीर्य प्राप्ति शंकु। रबर का होता है, ये भी इसके अंदर लगा हुआ होता है। फिर एक आती है वीर्य कलेक्शन या Seman Collection ट्यूब या Seman Collection वायल बोलते हैं उसको, Seman Collection वायल। वो नंबरिंग वाली आती है, उस पर नंबर होते हैं, Seman Collection वायल। अभी ना ये सारे के सारे एकदम मस्त समझ में आएंगे आपको, साक्षात स्वयं देवों के देव महादेव आर्टिफिशियल वेजाइना जी, है ना, मतलब सॉरी <laughs> वापिस मतलब स्वयं साक्षात, गलत जगह जोड़ दिया मैंने नाम, सॉरी। तो वो स्वयं जो है ना आपके सामने प्रकट होने वाले हैं। वेजाइना जी स्वयं, आर्टिफिशियल वेजाइना जी आपके सामने स्वयं आ रहे हैं, तशरीफ ला रहे हैं, ठीक है। लो भाई प्रकट हो, प्रकट हो, ये लो प्रकट हो गए ना भाई, वापस गायब कर देते हैं। आर्टिफिशियल वेजाइना भाई कोई तपस्या नहीं करनी, ऐसे करके ऐसे ऐसे ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, जरूरत नहीं है ना, बस एक बटन दबाना है, एक बटन दबाना है और ये प्रकट हो गई। अब ये उछलती उछलती आ रही है, अलग बात है, हम्म, उछलती उछलती आ रही है, अलग बात है। अब इसमें आप सब देख लो, आप अब देखो देखिए क्या क्या मिला भाई। ये तो रही रबर बैंड, जिसको आपने कहा था थोड़ी देर पहले रबर का बाह्य सिलेंडर, और इसकी लंबाई कितनी थी रबड़ वाले की, मुझे पता आपने लिखी थी चालीस सेंटीमीटर। ये चालीस सेंटीमीटर लंबा था ये वाला पूरा का पूरा, ये ये पूरा का पूरा बाहर की तरफ ना रबड़ बैंड आता है, ये चालीस सेंटीमीटर लंबा होता है, ठीक है। सात सेंटीमीटर इसका व्यास था, डायमीटर था। इज इट क्लियर? ये हो गया। फिर अंदर ना एक खोखली परत और लगी हुई थी इनसाइड, तो ये ये वाली हो गई इनसाइड। एक होलो ट्यूब और थी जिसकी लंबाई ज्यादा थी, क्योंकि वो आगे तक जाती है बेटा इसमें, उसकी साठ सेंटीमीटर लंबाई थी।
हो गया। देखो देखिए था क्या ऐसा, देखो तो सही, पीछे वाले को देखो बेटा, पीछे वाले को आपने पहले पहले क्या लिखा सर, हमने लिखा मोटी रबर का बाह्य सिलेंडर, लंबाई कितनी थी 40 सेंटीमीटर, व्यास कितना था, व्यास 7 सेंटीमीटर था। उसके बाद अंदर की खोखली नली और आई थी, वो रबड़ की नहीं थी, है ना, वो 60 सेंटीमीटर थी। फिर वीर्य प्राप्ति, जो रबर कोन आया था, ये रहा वीर्य प्राप्ति शंकु, ये जो काला काला दिख रहा है ना, ये है रबर कोन, जिसको आप कह रहे थे सीमन रिसीविंग कोन। क्या बोल रहे थे इसको? सीमन रिसीविंग। इसमें सीमन रिसीव हो जाता है बेटा, सीमन रिसीविंग कोन, ठीक है भाई। उसके बाद में आया था सीमन कलेक्टिंग वायल, वो है ये, जिसपे नंबरिंग भी लगी हुई थी, ये रही ग्रेजुएटेड, ग्रेजुएटेड का मतलब नंबरिंग की हुई, टेस्ट ट्यूब यूं भी बोल देते इसको, या कलेक्टिंग वायल कहते हैं। और ये कितने से लेके कितने नंबर होते हैं इसमें, 0 से 20 तक नंबर होते हैं ये वाले, ये रही। कितने बच्चों को क्लियर हो गई भाई? कितने बच्चे ऐसे हैं बेटा जिनको क्लियर हो गई कि हाँ सर आपने बताया रबड़ का बाहर का सिलेंडर, यस। उसके अंदर बीच में सी थोड़ा गैप रहता है बेटा इनके बीच में, देखो ये, ये अंदर यहां पर क्या गर्म पानी भरेंगे, ये आउटर जैकेट लिखा ना, आउटर जैकेट, यहां पर गर्म पानी भरते हैं अंदर, यहां पर, यहां पर गर्म पानी भरा होता है, यहां पर भरा होता है गर्म पानी, और उस गर्म पानी का तापमान जो होता है ना बेटा, गर्म पानी भरा रहता है। देखो एक बार दोबारा समझना, मैं अलग अलग कलर में समझा रहा हूं, एक बार अलग अलग कलर में समझा रहा हूं आपको। ये तो हो गई बाहरी बाहर वाला रबर बैंड, जो पूरा गोल गोल है, चारों तरफ गोल है, रबड़ का चारों तरफ लगा हुआ है। फिर इसके अंदर ना, इस साइड में, अंदर की साइड ये हो गई एक खोखली नली, जो मैं रेड रेड कर रहा हूं इसको, ये हो गई खोखली नली अंदर वाला। अब यहां पर तो क्या होगा, सीमन कलेक्ट होगा बेटा, ये जो पार्ट है इसमें जाएगा सीमन। इसके बीच वाला जो भाग रहेगा ना, ये बीच वाला, ये वाला, ये इसमें भरते हैं गरम गरम पानी, ये वाला पार्ट है, इसमें भरते हैं गरम पानी, ठीक है। उस गर्म पानी का टेम्परेचर होता है 42 से 43 डिग्री सेंटीग्रेड, गर्म पानी से लेके 43 डिग्री सेंटीग्रेड, 42 टू 43 डिग्री सेंटीग्रेड।
ये कलर दिख नहीं रहा होगा, 42 टू 43 डिग्री सेंटीग्रेड गर्म पानी का टेम्परेचर रहता है, वेरी वेरी मोस्ट है भाई। समझ में नहीं आया मैं, जैसे पेन है, ये बेटा पेन है, मान लेते हैं एक पेन है रिफिल वाला, तो पेन के ऊपर वाला जो खोल है ना वो रबड़ का हो गया, ठीक है। स्पेस कहाँ है? अरे भैया स्पेस कहाँ है? स्पेस तो भरा पड़ा है, ये रहा, ये नीचे वाला अंदर वाला पाइप ये रहा, और ये ऊपर वाला पाइप है, तो बीच में स्पेस ही पड़ा है। ये तो गलत लिखा है बेटा आपने, इसका मतलब आपका फोकस कहीं और है। इसमें तो स्पेस तो छोटे से बच्चे को दिख रहा है, मैंने कलर किया है स्पेस को भाई, मैंने ये वाला कलर किया उसके अंदर, ऐसे मत करो बेटा, ये वाला कलर किया मैंने, ये ये कलर किया दोनों के बीच में, दोनों के बीच में कलर किया है भाई प्रभु, कलर किया है मैंने आपके लिए ताकि समझ में आ जाए। नहीं किया मैंने कलर, क्या बात कर रहा हूं, स्पेस ही तो है। तो आउटर, ये बाहर वाला जो है ना जैकेट, आउटर जैकेट रबड़ वाला और अंदर वाला, इनके बीच में गैप है जिसमें गर्म पानी भरते हैं, गर्म पानी भरते हैं। कितना गर्म भरते हैं? 42 से 43 डिग्री सेंटीग्रेड वाला। मैंने जानबूझ के पहले स्पेस रखा है इसमें। अब अंदर का इसके, इस गर्म पानी से इसके अंदर जो है ना, जहां पर वीर्य आएगा, ये वीर्य यहां पर आएगा, इकट्ठा होगा और इकट्ठा होके ना इधर होके इसमें आ जाएगा इकट्ठा होके, ठीक है बेटा। इसको ना पकड़ के एक आदमी ऐसे खड़ा रहता है, फिर एक डमी एनिमल आता है, डमी डमी एनिमल आता है, मतलब गाय जैसा आता है, उस गाय जैसे डमी एनिमल पर सांड को चढ़ाते हैं, ठीक है। और चढ़ाने के बाद में इस योनि में उसका जो पेनिस होता है उसको इस योनि में डाल देते हैं, और उसका जो स्खलन होगा ना, इजाकुलेशन होगा, इजाकुलेशन होगा तो वो सारा का सारा सीमन ना बेटा इसके अंदर, ये जो रेड रेड वाला है इसमें से जाके, और इस वाला जो ये है ना जिसको वाइल कह रहे थे आप, वाइल, सीमन कलेक्टिंग वाइल, उसमें जाके इकट्ठा हो जाएगा, उसमें जाके इकट्ठा हो जाएगा। 100 डिग्री फारेनहाइट बता रहे हैं, 100 डिग्री फारेनहाइट बिल्कुल सही है बेटा, 100 degree Fahrenheit will be converted into degree centigrade, you will find 42 43 degree centigrade, right है। 100 degree Fahrenheit if converted into degree centigrade you will find about 42 43। आता है निकालना ये, या निकाल के बताऊं? ये आता है क्या निकालना, ये निकाल के बताऊं फारेनहाइट फारेनहाइट?
निकाल लेते भाई, देखते कितना आता है। ये रहा, देखो निकालते कैसे, मैंने आपको एक दिन पहले भी सिखाया था, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड बराबर होता है बत्तीस degree Fahrenheit. Zero degree centigrade is, ऐसे तो किसी को नहीं आता है, ऐसे तो केवल उसी को आएगा जो राजधानी में पढ़ा हुआ है, चाहे ऑनलाइन या ऑफलाइन। बाकी तो आप सी बटा फाइव एफ माइनस थर्टी टू, ये तो रट्टा है, इसको रट्टा बोलते हैं, ठीक है, उसको रट्टा बोलते हैं बेटा। ये फॉर्मूला बच्चे खुद बनाते हैं, एक ही याद करना है बस, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड बराबर बत्तीस डिग्री फारेनहाइट। उसके बाद में यह वाला एक बढ़ता है ना, एक, एक डिग्री सेंटीग्रेड, तो इधर एक पॉइंट आठ बढ़ता है, इधर एक पॉइंट आठ बढ़ेगा। केवल ये वाला रिलेशन याद करते हैं, बाकी ऐसे चलता जाता है। तो ये एक पॉइंट आठ बढ़ेगा और ये हो जाएगा दोनों तैंतीस पॉइंट आठ डिग्री फारेनहाइट। फिर जब ये दो बढ़ेगा ना, दो, तो ये एक पॉइंट आठ, एक पॉइंट आठ दो बार बढ़ जाएगा, तो बत्तीस प्लस एक पॉइंट आठ प्लस एक पॉइंट आठ, तो इसके बजाय सीधे बच्चे क्या करते हैं, एक पॉइंट आठ इंटू दो ही लिख देते हैं। तो एक पॉइंट आठ को दो से गुणा करोगे तो ये हो जाएंगे बेटा अठारह दुआ छत्तीस, अठारह दुआ छत्तीस, तीन पॉइंट छह हो गए, और तीन पॉइंट छह को बत्तीस में जोड़ दो, ये हो जाते हैं पैंतीस पॉइंट छह डिग्री फारेनहाइट। फिर ये तीन डिग्री सेंटीग्रेड बत्तीस प्लस एक पॉइंट आठ, एक पॉइंट आठ, एक पॉइंट आठ, तीन बार आता है। अठारह तिया चौवन, अठारह तिया चौवन, राइट है, अठारह तिया चौवन हो गए, पांच पॉइंट चार प्लस बत्तीस, तो ये हो जाते हैं सैंतीस पॉइंट चार डिग्री फारेनहाइट। ऐसे अगर आपने दस तक या पंद्रह तक निकाल लिया तो जिंदगी में कभी भूलोगे ही नहीं। अब इससे क्या होगा, इससे सूत्र बन जाएगा भाई, ये फॉर्मूला ही तो है, आप किसी को पकड़ लो, ये फॉर्मूला ही है, ये फॉर्मूला है। आप निकाल क्या रहे हो, डिग्री फारेनहाइट बराबर निकल कैसे रहा है, बत्तीस, बत्तीस प्लस एक पॉइंट आठ, और ये दो कौन है सर? डिग्री सेंटीग्रेड और डिग्री फारेनहाइट एक सेम टेम्परेचर पर नहीं आते क्या बेटा? सारे बच्चे बताएंगे कितने पे सेम आते हैं, ताकि यस भाई को पता लगे कि दूर रहने से कितना नुकसान कर लिया। सारे बच्चे बताएंगे बेटा कितना बताया था मैंने, जहां पर दोनों सेम हो जाते हैं। ये आ गए बेटा जवाब, ये जवाब आ गए, तो ये हो गया, नहीं ये सेंटीग्रेड था ना, माइनस चालीस पे सेम होते हैं दोनों ऐसे। और कभी ना इससे ये निकालना हो, कभी आपको डिग्री सेंटीग्रेड निकालना हो ना, तो क्या होगा, बदल लो भाई, ये इधर चला जाएगा तो degree Fahrenheit minus thirty two और एक पॉइंट आठ चला जाएगा नीचे, तो ये लग गया भैया भाग। यस भाई, कभी कभी आ जाएगा बेटा, अच्छा लगता है, है ना, अपनों का साथ बहुत अच्छा लगता है कभी कभी, ऐसे नहीं रेगुलरिटी नहीं। When you are getting free time should come. हो गया, उल्टा कर लो, ऐसे निकलता है। अब इससे आप निकाल लेना बेटा। नेक्स्ट वन हो गया। चलिए बेटा अब लेते हैं भाई, ये, ये टेम्परेचर टेम्परेचर तो हुआ ही नहीं आपका, टेम्परेचर हो गया, कुछ हुआ क्या? टेम्परेचर टेम्परेचर हो गया। तो गर्म पानी कितना भरा, लो भाई अंदर का गर्म पानी, तो ये वाला कितना गर्म, ये था 42 टू 43 डिग्री सेंटीग्रेड। तो अंदर का टेम्परेचर कितना होगा, अंदर का कितना लेते हैं, तो अंदर का भैया थोड़ा थोड़ा ना चेंज कर लेते हैं। जैसे भैंस है तो भैंस में लगभग इसका टेम्परेचर रखते हैं 39 डिग्री सेंटीग्रेड। अब मुझे पता है कि कईयों के दिमाग में ना अंदर वाला भी बैठा पड़ा है कि अंदर तो मैंने पढ़ा था 43 आएगा, सर गलत बता रहे हैं, एक्सक्यूज मी, मुझे लग रहा है आप गलत बता रहे हैं, मुझे कंफर्म याद है वो बयालीस तियालीस था, नहीं, भैंस के लिए एग्जैक्ट 39, गाय के लिए 41 होता है करीब करीब। और ये दोनों क्वेश्चन ना दुनिया के बेहतरीन क्वेश्चनों में से आते हैं, दोनों क्वेश्चन बेहतरीन क्वेश्चंस में से आते हैं बेटा, कि कृत्रिम योनि का तापमान कितना रखते हैं, तो भैंस के लिए 39 डिग्री सेंटीग्रेड और गाय के लिए, गाय के लिए 41।
क्लियर? अब थोड़ा बहुत एक आधा डिग्री ऊपर नीचे हो जाता है ना, इससे ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। अच्छा, अब बात आती है कि जो Seman Collection करने वाला है ना, वो इसको कितने डिग्री पे पकड़ेगा। जैसे वो डमी, मैंने कहा था एक डमी गाय होती है, उस पे सांड को ना चढ़ाया जाता है, तो ये जो पकड़ने वाला होता है ना इसको, वो कितने डिग्री पे पकड़ेगा। काफी सारी बुक्स आप पढ़ते हैं, दिया भी उसमें, कितने पे रखते हैं। तो ये हम लोग ना जो हाथ में पकड़ के रखते हैं वो रखते हैं 45 डिग्री के कोण पे, 45 के एंगल पे। तो यहां पर आप नोट करेंगे कि कृत्रिम योनि को जो पकड़ के रखता है ना पकड़ने वाला, वो बेटा 45 डिग्री के एंगल पे। भाई ये कितना हो गया, ये 90 हो गया, ऐसे ये खड़ा तो 90 हो गया, तो लगभग वो ऐसे रखेगा, ऐसे ऐसे पकड़ेगा, 45 के एंगल पे पकड़ेगा। ये भी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये वाला 45, इज इट क्लियर? तो वीर्य संग्रहकर्ता, राइट डाउन द लाइन, वीर्य संग्रहकर्ता गाय के दाईं ओर खड़ा रहेगा। एक तो खड़ा किधर रहेगा वो, राइट साइड में, दाईं ओर रहेगा। एक बात, दाईं ओर, दाईं दाईं, राइट साइड में खड़ा रहेगा। और कृत्रिम योनि को कितने डिग्री सेंटीग्रेड पे पकड़ के रखेगा, तो वो रखेगा 45 डिग्री के एंगल पे, सॉरी सेंटीग्रेड नहीं, कितने डिग्री के एंगल पे रखेगा, 45 डिग्री के एंगल पे रखेगा, राइट। चलिए फिर आगे चलते हैं। वीर्य जैसे स्खलन होगा ना बेटा, इजाकुलेशन होगा, उसको इसके बाद वो ले जाएगा 39 डिग्री सेंटीग्रेड वाले पानी में, इसको ले जाके रख देगा वो। जब स्खलन हो गया ना, इजाकुलेशन, इजाकुलेशन जब हो गया ऑफ सीमन, तो इसके बाद में वो ले जाके रख देगा इसको अंदर, कितने वाले डिग्री पे, कितने डिग्री सेंटीग्रेड पे, 39 डिग्री सेंटीग्रेड के पानी में ले जाके उसको रखेगा। मतलब टेम्परेचर जो रखना है ना इसका, टेम्परेचर जो रखना है वो यही रखना है, 39, 40, 41, बस इससे ऊपर नीचे नहीं। तो स्खलन, स्खलन तो जानते होंगे भाई, सीमन जब बाहर आ जाता है, सीमन त्यागना, मेल के द्वारा सीमन त्यागना या सीमन को छोड़ना, वीर्य को त्यागना, दैट इज स्खलन और इजाकुलेशन। इसको हिंदी में तो कहते हैं स्खलन, इजाकुलेशन। और मादा या फीमेल, फीमेल जो ओवा को त्यागती है ना, अंडाणु को, उसके लिए टेक्निकल टर्म यूज करते हैं ओवुलेशन। ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं मैं आपको, ओवुलेशन।
क्लियर बेटा? चले फिर आगे चलते हैं। अब हम बात करेंगे कुछ स्ट्रा के बारे में। ये जो सीमन होता है ना बेटा, सीमन को पैक करते हैं और पैक करने के लिए यूज करते हैं स्ट्रा, ठीक है। तो सीमन का परिरक्षण करने के लिए, पैक करने के लिए कौन कौन सी स्ट्रा लेते हैं? स्ट्रा, स्ट्रा जानते होंगे, एक छड़ सी आती है पैक करने की। तो कौन सी स्ट्रा लेते हैं, कैसे पैक करते हैं, ये सारी बातें करेंगे हम लोग नेक्स्ट क्लास में। बोला बेटा, सारी बातें हम लोग करेंगे नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। मुझे लग रहा है पढ़ाई आपको समझ में आई, आपको आनंद आया, ठीक है। अभी टाइम है तो थोड़ा सा बातें कर ले, इफ यू हैव टाइम तो जीवन के बारे में, जिंदगी में कहां जाना चाहिए, कैसे जाना चाहिए, अगर आपके पास टाइम हो तो। अदरवाइज मैं भी भाई लगातार दिन भर से ना कई सारे काम चलते रहते हैं, क्लासेस वगैरह चल रही है, तो if you want to interested, if you want to have any interest then start है, अदरवाइज फिनिश। चलो फिर सुबह मिलते हैं अर्ली इन द मॉर्निंग। तब तक के लिए सभी को नमस्कार, जय हिंद, जय राजधानी, सत श्री अकाल, सब्बा खैर, वाहे गुरु दी फतेह, खुदा हाफिज, अल्लाह हाफिज, राम राम।
Agriculture में है शानदार करियर और agriculture मतलब Rajdhani Founda Pachkodiya Jaipur Rajasthan.
Agriculture में राजस्थान ही नहीं, नॉर्थ इंडिया का किंग कौन, फैसला आप करें।
Rajdhani Founda ने इस साल दी है icar में हिंदुस्तान की कैटेगरी की आठवीं रैंक और सामान्य वर्ग की साठवीं रैंक। राजस्थान JET 2020 में टॉप 10 में से 8 विद्यार्थी, टॉप 50 में 22 विद्यार्थी Rajdhani Founda Pachkodiya के। बिना JET सीधे प्रवेश 2019 में राजस्थान की तिरसठ परसेंट सीटों पर राजधानी ने किया कब्जा। जहां 90 प्रतिशत बच्चे कर रहे हैं बारहवीं के बाद तैयारी में एक दो साल खराब, वहीं राजधानी ने मचा रहे धूम। बारहवीं के साथ ही JET 2020 में 480 में से निशांत यादव ने प्राप्त किए 408 नंबर, यश शर्मा ने तीन सौ चौरानवे नंबर। इस वर्ष इंस्पायर अवार्ड के रूप में मिलने वाली है दो करोड़ साठ लाख रुपए की स्कॉलरशिप। कक्षा 12 के परिणाम में सत्तानवे प्रतिशत या अधिक एक विद्यार्थी, पिचानवे प्रतिशत या अधिक तीन विद्यार्थी, चौरानवे प्रतिशत या अधिक सात विद्यार्थी, तिरानवे प्रतिशत या अधिक ग्यारह विद्यार्थी, नब्बे प्रतिशत या अधिक चालीस विद्यार्थी, और वो भी ओवरऑल ऑप्शनल सब्जेक्ट में सौ प्रतिशत लाने वाले दो विद्यार्थी, निन्यानवे प्रतिशत या ज्यादा लाने वाले तीन विद्यार्थी, सत्तानवे प्रतिशत या अधिक लाने वाले उन्नीस विद्यार्थी, नब्बे प्रतिशत या अधिक लाने वाले एक सौ तिरसठ विद्यार्थी। दसवीं से बारहवीं साइंस व agriculture में अजय कुमार मीणा ने की उनचालीस परसेंट की रिकॉर्ड वृद्धि, रिंकू यादव ने की सैंतीस परसेंट की वृद्धि, नरेश पाटीदार ने छत्तीस परसेंट की वृद्धि। प्रकृति की गोद में 10 बीघा में फैला विशाल कैंपस, आधुनिक सुख सुविधा से युक्त separate girls and boys hostels. Rajdhani education group Pachkodiya YouTube channel व मोबाइल ऐप पर रोजाना ऑनलाइन क्लासेस भी। ICAR, JET, BHU, agriculture supervisor, eleven twelfth class के ऑनलाइन कोर्सेज भी उपलब्ध। ग्यारहवीं बारहवीं के साथ और इसके बाद भी ICAR, JET, BHU की क्लासेज उपलब्ध।
RAJDHANI EDUCATIONAL GROUP Pachkode JAIPUR में शामिल है राजधानी साइंस धारा for preparation of NEET JEE, Rajdhani Founda for preparation of ICAR JET BHU, Rajdhani public senior secondary school for all academic classes, Rajdhani girls and boys hostel with modern facilities और रेजिडेंशियल ब्लॉक। साथ ही विजिट करें www.rajdhanigroup.in। Helpline number nine three one four one three zero one three zero, call nine double zero one double zero one three.